नमस्कार मैं पूचो प्रिया और आप देख रहे हैं बिहार इन सोट्स अब ही की सबसे बड़ी ख़वर निकल कड़ा रही है जी हाँ तालापूर के संग्रामपूर छेत्र के बूठ संख्या 335 पर इवियम में बार बार खराबी की ख़वडे सामने आ रही है जी हाँ संग्र कामपूर वो जगह है जहां पर 335 यह बूठ संख्या 335 है जहां पर बार बार यह ख़वर निकल कड़ा रही है कि वहाँ पर जो वोट डाले के लिए इवियम का इस्तमाल क्या जा रहा है वो वार बार खराब हो रहा है ऐसे में जो वहां मदाता जो है जो लंबी-लंबी कता मेंधा वोट डाले ने हैं ऐसे में उनको बहुत परशानी कि सामना करना पर रहा है जी हां हम आपको तारा फुर्ट की तस्वीर दिखा रहे हैं जी हां तस्वीरे देखिये आप तारा पुर्ट की जहां पर लोग लंबी-लंबी कतारों में ख़ड़े हैं अपना बाड़ी आने का इंतजार कर रहे हैं कि कब उनका बाड़ी आएगा और वो अपना मत देंगे वो डालेंगे ऐसे में जब बार-बार वोटिंग की प्रकडिया में अपना सहयोग दे रहे हैं जो वहां जितने भी मद्दाता करें जो लोग वहां पहुंचे हैं वोट डालें और वह लंबी कतारों में खरे खड़े थक गया हैं उनका कहना है कि हम सुबस साथ बज़े से यह मौज़े वोटिंग प्रकडिया स्टा आठीव वियम को फिर से अटक किया गया और फिर आदे घंडे बाद खराब हो गया उसके बाद दुबार्शा टिक किया गया और तीसरही बार फिर वहां का ईवियम खड़ा बोगया जिह हैं यह तस्मीरे हम आपको तारपुर की आ जिका हैं यहां तारपुर20 संग्राम जहां पर बार बार एवियम में खड़ाबी की खबड़े सामने आ रहे हैं जूँ हाँ वहां के जो लोग है काफी ज्यादा परशान है उनका कहना है कि धूप में खड़े खड़े जुके हैं वह काफी चिंदित था है उनका कहना है कि हम अपना काम खोड़ कर मद्दान करने आ आती है कि अंदर से अधिकारी आके बोलते हैं कि इवियम अभी खड़ाब है आपको कुछ देर और इंतिजार करना पड़ेगा ऐसे में चो लंबी-लंबी कतारे हैं वो लगभग पिछले डेर घंटे से इंतिजार कर रही क्योंकि हर आदे घंटे में इवियम की खड़ाबी की खबड़े सामने आती है और लोग मायूस होकर उसी लाइन में फिर से दुबारा बैठ जाते हैं वहां के डों का ये भी कहना है कि ये कोई पहली बार नहीं है यहां जब भी चुनाब होता है इस बूत से ऐसी ही खबड़े निकल कर सामने आती है इवियम की खड़ाबी की ख संग्रामपुर्शेटर है बूर्ट संग्या 335 जोहाँ पर पिछले 2-3 घंटे में 3 बार खड़ाब हो चुका है ऐसे में वहां के लोग काफी निडास देख रहे हैं लेकिन अभी देखना ये है कि लोकों का उत्सा अभी भी कमा नहीं है और बागी की तमाम खबरों के पीज को लाइक करें धन्यवाद